हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सत्य एक्सीलेंट यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैंने दो तीन दिन पहले एक वैकेंसी का जिक्र किया था जो आपकी थी DFCCIL की भर्ती जो निकल के आई थी। उसमें दोस्तों क्या था कि आपकी जो वैकेंसी निकल के आ रही थी उसमें आपका ये मेंशन नहीं किया गया था कि ये आपकी वैकेंसी का जो फॉर्म है कब से फॉर्म फिलअप होगा और कब तक फॉर्म फिलअप होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक नया यहाँ पर नोटिस जारी किया गया जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से क्लियर बताने वाला हूँ कि इसका जो फॉर्म है कब से कब तक भरा जाएगा। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और यदि दोस्तों यदि आप दसवीं, बारहवीं या आईटीआई या डिप्लोमा धारक है, स्टूडेंट है, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अर्थात नीचे जो आपको रेड कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, उसको सब्सक्राइब करके घंटी वाला आइकन को दबाकर और नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा ताकि कोई भी वैकेंसी आए तो उसकी जानकारी मैं दूँ, आपके पास नोटिफिकेशन जाए और उसका आप लाभ उठा सके। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको सिंपल यहाँ पर कुछ बात बता देना चाहता हूँ। इसमें जो आपका टोटल पद मेंशन किया गया सत्ताईस सौ अड़सठ टोटल पद है। और ये दोस्तों जो आपकी वैकेंसी निकल कर इसमें आपको कोई भी फॉर्म फीस देना नहीं पड़ेगा और इसमें आप दसवीं आईटीआई या डिप्लोमा धारक हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाता हूं बिल्कुल प्रूफ के साथ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया, ये आपकी जो वैकेंसी है यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है dedicated freight corridor corporation of India limited. और ये जो आपका नोटिस जारी किया गया था, मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया था, एक सात दो हज़ार बीस को जारी किया गया था, लेकिन उसमें आपको लास्ट डेट मेंशन नहीं किया गया था। लेकिन दोस्तों फाइनली इसका लास्ट डेट मेंशन कर दिया गया है और ये जो आपका फॉर्म है अप्लाई होना शुरू हो गया है। इसका जो लास्ट है तीस अक्टूबर दो हज़ार बीस है। बात करते हैं इस फॉर्म को आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपकी है W W W dot D F double C I L dot com से आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम पहली जानकारी ले लेते हैं, इसमें आपको कौन-कौन से पद पर इसको फॉर्म को अप्लाई करना है। तो यहाँ पर जो पोस्ट देख सकते हैं, ये आपका पोस्ट है, यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें असिस्टेंट लोको पायलट है, लोको पायलट है और लोको इंस्पेक्टर है और यहाँ पर और भी पद पर यहाँ पर वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें पोस्टों की संख्या यहाँ पर देख सकते हैं मेंशन किया गया है। हर एक पोस्ट के सामने यहाँ पर मेंशन किया गया कि इसमें आपकी कितनी पोस्ट में कितनी वैकेंसियाँ निकल के आ रही है। थोड़ा सा आप नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर हम बात करते हैं आईटीआई वालों के लिए। तो आईटीआई वालों के लिए आप थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें जो आपका मेंशन किया गया है, यहाँ पर कैटेगरी वाइज यहाँ पर मेंशन किया गया ए एल पी। यदि आप इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन रखा गया है आईटीआई आपका कंप्लीट होना चाहिए। और यदि आप welder, electrician, electronic mechanic, fitter, heat, यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर ट्रेड को मेंशन किया गया है, जैसे और यदि आप डिप्लोमा से यदि इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका तीन ईयर का डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, इसमें साफ लिखा गया है। और बात करें यहाँ पर एज लिमिट की कि कितनी इसमें आपकी एज लिमिट है, तो यहाँ पर देख सकते हैं अट्ठारह से यदि आप तीस ईयर के हैं तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और इसमें आपको छूट भी दिया जाता है, एस सी एस टी वालों के लिए पाँच ईयर है और ओ बी सी वालों के लिए यहाँ पर तीन ईयर का छूट भी दिया जाता है। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो इसमें आपको जो कंडीशन रखा गया इसमें आपको सारा यहाँ पर कंडीशन रखा गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बात करें दोस्तों इसमें पेमेंट की, तो पेमेंट आप देख सकते हैं एलपी वालों के लिए यहाँ पर अलग रखा गया है और यहाँ पर अलग अलग रखा, एस आर एल पी के लिए अलग है और जे आर कैप्टन के लिए अलग है, कैप्टन के लिए अलग है और एस आर कैप्टन के लिए अलग रखा गया है। सारे यहाँ पर रखा गया है। जैसे कि यहाँ पर एल पी की बात करें तो इसमें पच्चीस हज़ार से आपको अड़सठ हज़ार रखा गया है और एस आर एल पी के लिए यहाँ पर अट्ठाईस हज़ार से अस्सी हज़ार रखा गया है। जे आर कैप्टन की बात किया जाए इस पद पर आपको उनतीस हज़ार से इक्यानवे हज़ार तक रखा गया है और कैप्टन के पद पर आपको तीस हज़ार से यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार तक रखा गया है। बात करें दोस्तों इसमें योग्यता की, तो मैंने आपको पहले ही बता दी, यदि आपकी योग्यता दसवीं आईटीआई या डिप्लोमा था रखें तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इसमें ज़्यादातर जो मांगा गया है, आप यदि अट्ठारह से बयालीस वर्ष के बीच में है तो आप सारे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो इसमें आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस देने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसमें मेंशन नहीं किया गया है। और बात करें कि किन किन स्टेट के लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, तो दोस्तों आप ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं, अर्थात इंडिया के रहने वाले हैं, किसी भी स्टेट के रहने वाले, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि आपकी जो वैकेंसी है ऑल इंडिया वैकेंसी है, जिसका लास्ट डेट रखा गया तीस अक्टूबर दो हज़ार बीस। तो फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और यदि आपको कोई भी और भी जानकारी चाहिए तो comment में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।